तो अक्सर हमारे घरों में रोटियां बच जाती हैं और फिर ठंडी रोटियां खाना कोई भी पसंद नहीं करता है। तो ऐसे में उन ठंडी रोटियों का यूज़ करके हम बहुत ही हेल्दी टेस्टी ब्रेकफास्ट बना सकते हैं। तो ऑयल का भी हम बहुत ही कम से कम यूज़ करेंगे और इसे बहुत ही हेल्दी बनाने की कोशिश करेंगे, जिससे कि आप इसे ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हैं, चाहे तो छोटी मोटी भूख में बना करके भी खा सकते हैं। तो hello foodies, मैं हूँ khushboo और चलिए फटाफट से इस मज़ेदार सी रोटी की रेसिपी को देखते हैं। तो यहाँ देखिए, सबसे पहले मैंने एक बॉल में लिए हैं सोया चंक्स, ये भी काफ़ी हेल्दी होते हैं। तो यहाँ मैंने दो मुट्ठी भर के ये सोया चंक्स लिए हैं। अब हमने इसमें डाल दिया है गर्म पानी, अच्छे से गर्म कर लिया था मैंने ये पानी और इस पानी को मैंने इसमें डाल दिया है। इनको अच्छे से डिप कर दिया है पानी में और इसे सोख होने के लिए छोड़ देंगे। 10 से 15 मिनट में ये बहुत ही अच्छे से सोख हो जाएंगे। और यहाँ देखिए मेरे पास यहाँ ये लगभग पाँच बची हुई रोटी हैं, तो इन्हें हम इस तरीके से रफली तोड़ करके डाल देंगे एक मिक्सर जार में और इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। बहुत ही आसानी से ग्राइंड हो जाती है, तो बिल्कुल चूरा भी नहीं करेंगे और बहुत ज़्यादा मोटा मोटा भी नहीं करेंगे। तो इस तरीके से आप इसे थोड़ा सा कोसली ग्राइंड कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने जिस तरीके से ये इन्हें ग्राइंड किया है, इस तरीके से आप इसे ग्राइंड कर लीजिए। बिल्कुल आटा भी नहीं बनाया है, बहुत मोटा भी नहीं रखा है। उसके बाद यहाँ देखिए हमारे जो सोया चंक्स हैं ये भी काफ़ी अच्छे से फूल चुके हैं। तो इनका जो सारा पानी है उसे स्क्वीज़ कर देते हैं और उसके बाद इसे हम अलग बाउल में निकाल लेते हैं। तो ये बिल्कुल टेस्टलेस होते हैं, इसमें बिल्कुल भी नमक का भी टेस्ट नहीं होता है। तो इसे हम टेस्ट देते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया है। उसके बाद यहाँ मैंने लिया है मैगी मसाला। इसका टेस्ट तो आपको पता ही है सभी को कितना पसंद होता है। तो यहाँ मैंने मैगी मसाला डाल दिया है थोड़ा सा और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे इसके ऊपर। तो बहुत ही अच्छे से इसकी कोटिंग हो जाती है और बहुत ही टेस्टी लगता है इसका फ्लेवर। तो यहाँ लगभग मैंने आधा शीशे इसमें डाल दिया है, आधा बचा लिया है और इसे बहुत ही अच्छे से इसके ऊपर मिक्स कर दिया है। बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होता है, बहुत ही अच्छे से ये इसके ऊपर चिपक जाता है। उसके बाद यहाँ हम एक कढ़ाई या पैन ले लेंगे और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे ऑयल। तो यहाँ ज़्यादा ऑयल का यूज़ नहीं करेंगे, सिर्फ एक चम्मच तेल डाला है और इसमें हमारी ये सोया चंक्स हम इसमें डाल देंगे और इन्हें हम मीडियम फ्लेम पर अच्छे से चलाते हुए रोस्ट कर लेंगे और बहुत ही अच्छे से ये रोस्ट हो जाएंगे तब तक हम इन्हें फ्राई करेंगे इस तरीके से लगातार चलाते हुए। तो ये मैगी मसाला का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और ये बहुत ही फूलने के बाद बड़े-बड़े हो जाते हैं चंक्स। तो आप चाहें तो इस तरीके से नाइफ़ से या तो इनके दो पीसेस कर सकते हैं या फिर एक चंक्स के आप चार पीसेस भी कर सकते हैं। मैंने सारे चंक्स के पीसेस नहीं किए हैं क्योंकि वीडियो में मुझे थोड़ा सा हाईलाइट करना था इन्हें, इसलिए मैंने इन्हें कट नहीं किए हैं। लेकिन आप इसे नॉर्मली खाने के लिए बना रहे हो तो आप एक पीस के लगभग दो या चार पीसेस कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो यहाँ देखिए इनका हल्का सा गोल्डन ब्राउन इस तरीके से इन पर चकते से पड़ने लग गए हैं। तो इन्हें हम निकाल लेते हैं एक बाउल में और यहाँ इस कढ़ाई में हम डाल देंगे वापस से दो से तीन बड़ा चम्मच तेल। और उसके बाद यहाँ देखिए मैंने आधा कटोरी ये मूँगफली लिए हैं और इन्हें भी हम मीडियम फ्लेम पर अच्छे से चलाते हुए सेक लेंगे। तो ये बहुत ही अच्छे से सिक जाएंगे। उसके बाद हम इन्हें निकाल लेंगे और उसके बाद यहाँ बचे हुए ऑयल में हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच राई और आधा छोटा चम्मच ही मैंने इसमें डाल दी है सौंफ।
ये दोनों चीज़ों को हम थोड़ा सा चटकने देंगे। जैसे ही दोनों चीज़ें चटक जाएंगी उसके बाद यहाँ हमें लेनी है ये करी पत्ता। करी पत्ता को मैंने अच्छे से धो करके इस तरीके से कट कर लिया था, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। उसके बाद यहाँ दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। तो तीखे के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा मिर्च आप ऐड कर सकते हैं। और एक मीडियम साइज़ की प्याज थी, उसे भी मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया था, वो भी हम इसमें डाल देंगे। और सभी चीज़ों को इस तरीके से अच्छे से चला करके मिक्स कर देंगे और इन्हें अच्छे से भून लेंगे। तो जैसे ही हमारी प्याज अच्छे से भुन जाएगी, हल्की सी गुलाबी हो जाएगी, उसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक पतला पतला कट किया हुआ आलू। तो यहाँ देखिए इस तरीके से मैंने इन आलू की स्लाइस की थी पतली पतली, और इसमें डाल करके इन्हें अच्छे से मिक्स कर देंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो आधा छोटा चम्मच मैंने हल्दी पाउडर डाला है, तीन चौथाई छोटा चम्मच मैंने लाल मिर्च का पाउडर ऐड किया है और आधा छोटा चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है धनिया पाउडर। सभी चीज़ों को हम बहुत ही अच्छे से चला करके मिक्स कर देंगे। और उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देते हैं और वापस से इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स कर देंगे और हम इसे कवर करके अच्छे से कुक होने देंगे। जब तक कि जो हमारे आलू हैं वो अच्छे से पक नहीं जाते तब तक हम इसे कवर कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर अच्छे से कुक हो जाने देंगे। तो तीन से चार मिनट में ही यह जो हमारे आलू हैं वो बहुत ही पतले पतले रहते हैं, तो बहुत ही ईजीली ये पक जाते हैं और तीन से चार मिनट में ही ना ये अच्छे से पक करके रेडी हो चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे दो कटे हुए टमाटर, इन्हें भी हम अच्छे से चला करके मिक्स कर लेते हैं और इन टमाटर को भी हम पका लेंगे। तो यहाँ टमाटर डालने के बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी नमक। तो यहाँ आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक ऐड कर दीजिएगा। तो जितने भी आप नमक ऐड करना चाहते हैं वो इस स्टेज पर ही कर सकते हैं, क्योंकि हमारी रोटियों में भी नमक होता है। तो आपकी रोटी में नमक है या नहीं है उस अकॉर्डिंग आप इसमें नमक ऐड कर सकते हैं अभी, या फिर बाद में भी एडजस्ट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ नमक ऐड कर दिया है लगभग तीन चौथाई छोटा चम्मच, और वापस हम इसे कवर कर देंगे और एक से दो मिनट के लिए और पका लेंगे। तो मीडियम फ्लेम पे मैंने इसे एक से दो मिनट के लिए और पका लिया था और जो हमारे टमाटर हैं वो भी थोड़े से सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे हमारी चर्न की हुई रोटी और उसके बाद जो हमारे सोया चंक्स थे जिन्हें हमने फ्राई किया था वो भी हम इसमें डाल देंगे और सभी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। तो रोटी में हमारे पहले से नमक था और सारी चीज़ों में हमने नमक पहले ही डाल दिया था, तो सभी चीज़ों को हम अब अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो सभी चीज़ों को देखिए हमने बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ी सी शुगर। तो यहाँ लगभग डेढ़ चम्मच मैंने इसमें शुगर ऐड की है और इन्हें भी हम अच्छे से चला करके मिक्स कर देंगे और इस शुगर के मेल्ट होने तक का हम इसे और पका लेंगे। दो से तीन मिनट लगेंगे इसको मेल्ट होने में। शक्कर डालने से ये बहुत मीठे नहीं होंगे, लेकिन बहुत ही अच्छा सा जो टेस्ट होता है वो बैलेंस हो जाता है शुगर डालने से। तो यहाँ मैंने शुगर अच्छे से मिक्स कर दी है और मैं इसे कवर करके एक से डेढ़ मिनट के लिए और अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो शुगर हमारी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। अब हम इसमें डाल देंगे हरा धनिया और हमारे फ्राई किए हुए पीनट्स। सभी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर देंगे। अगर आपके पास नींबू हो तो नींबू का रस भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं और ये बहुत ही मज़ेदार सा हमारा ब्रेकफास्ट बनके रेडी हो चुका है।
बहुत ही आसानी से बन जाता है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप इसे ज़रूर से बनाइए और चाय के साथ आप इसे सर्व कीजिए। चाय के साथ ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा ये रेसिपी और रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.